इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Lansopid Junior 15 Tablet DT Orange एक दवा है जो आपके पेट में उत्पादित acid की मात्रा को कम करती है. इसका इस्तिमाल पेट और आंग के acid से संबंधित रोगों, जैसे acid reflex, पैप्टिक अलसर डिजीज और बहुत अधिक acid बनने से जुड़े पेट के कुछ अन्य रोगों के इलाज के लिए किया जाता है. Lansopid Junior 15 Tablet DT Orange का इस्तिमाल पेट के अलसर और acidity को रोखने के लिए भी किया जाता है, जो की लंबे समय तक दर्द निवारक दवाओं के उप्योग के कारण होती है. यह proton pump inhibitor यानि की PPI के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेनी से संबंधित है. इस दवा को हो सके तो सुबह, खाने के एक घंटे पहले लिया जाना चाहिए. डोज आपकी underlying condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी. अगर आपके लक्षन जल्दी से ठीक हो जाते हैं, तब भी आपको निर्धारित अवधी तक इसका सेवन जारी रखना चाहिए. आप समय समय पर काम मातरा में भोजन करके इलाज की कुशलता बढ़ा सकते हैं, और जैसे चाए और कॉफी जैसे कैफीन युक ड्रिंक्स और मसालेदार या फैटी खाना खाने से बच सकते हैं. इस दवा के साथ देखे जाने वाले सबसे सामाने साइड इफेक्ट में मिचली आना, सिर्दर्द, पेट फूलना, यानि की गैस बनना और डायरिया, यानि की दस्ट शामिल हैं. ये लक्षन आम तोर पर हलके होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या नहीं जाते, तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें. लंबे समय तक इस दवा के इस्तिमाल से साइड इफेक्ट का जोखिम बढ़ सकता है. उदाहरन के लिए एक वर्ष से अधिक समय तक इस दवा का इस्तिमाल आपके हड़ी के फ्रेक्चर का जोखिम बढ़ा सकता है, विशेश रूप से हाई डोज के साथ. घर्डियों की क्षती, यानि की ओस्टियो परोसिस को रोकने के तरीकों जैसे केलशियम और विटमिन D सप्लीमेंट लेने के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें. इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको लिवसंबंधी गंभीर समस्याएं हैं, HIV के लिए दवाएं ले रहे हैं और अतीत में इसी तरह की दवाओं से कभी अलजिक रियेक्शन हुए या हड़ी के नुकसान, यानि की ओस्टियो परोसिस से पीडित है तो आपको अपने ड जगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकान पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद